नमस्ते मेरा नाम दुनेलिया, मैं कच्छाई की शाथ हूँ, आज मैं आपको एक कहानी लेके प्रस्त थोएंगों, जिसका नाम है एक शायर में दुप्रापस्लाव रजका रहता था, जिसका नाम था हामिद। वो उसके पास-पास उसकी नमी दानों बचिकर में दुगर रहे थे, अब वो अपने ताजी अमीना के साथ रहता है, वो नामी पे तीन गुपा मांता है, वो अपने दोस्तों के साथ मेला देखने चाहता है, लोग आपस में करे मलते हैं, फिर आमिद। पीद। आगे भुड़ता है, फिर वो उसके दोस्त लग लग खोने लेते हैं, और फिर वो आमेद अमने लग चाहें आँगों से देखता रह जाता था, फिर वो आगे बढ़े, फिर मिठाएगी दुकान आई, फिर नामिद। उनकी दोस्तों ने लगर लख मठाई नहीं, फिर उने सलचाई कासों लगर जोचाई आखों से देखता रह गया, फिर वो आगे धूरी, फिर लोई की दुकान आई, फिर हामेद लोई की दुकान पर उप जाता है, और उपर अंकल से पूछता है, फिर ये चंता कितने का है, फिर वो कैता है, बोई अंकल काते हैं, तीन पाश रुपाय का, फिर वो पूछता है, तीन अंकल लगर और फिर इतना पहता है, वो आगे धड़ जाता है, फिर अमकल करतें की ठीक है, फिर नाने थीन दोपे में किमता देगा, प्रास्पे में बच्चों के खिलामे तूट गे, फिर वो फिर हामेद खर्पट गो, फिर दादी हामेद की अवास अब गो, फिर तो पॉक्ता प्राज गोग है, फिर हामेद की तुमार ना तवे से हाड जो जाता था, इसलिए मैंने चिंटा लिया, फिर पूछ तीन की पर सिमेद, फिर वो कहता है, तीन की पर सिमेद, तो हमाने इस कहानी से बनों की ख्यास रखना की ए और हमानी की चुजों की ख्यास रखना की आपका